बिहार में इन दिनों शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक काफ़ी सुर्खियों में हैं, जहां शिक्षा विभाग की स्थिति सुधारने को लेकर के लगातार एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। वहीं इन सबके बीच अब Begusarai के जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा शुक्रवार को एक तुगलकी फरमान जारी कर दिया गया है। उन्होंने अपने आदेश में साफ तौर पर कह दिया है कि कोई भी शिक्षक स्कूल में दाढ़ी बढ़ाकर नहीं आएंगे। निरीक्षण के दौरान यदि वो पकड़े गए तो एक दिन का वेतन काट लिया जाएगा। वहीं शिक्षिकाओं के वस्त्र को लेकर भी फरमान जारी किया गया है। इस आदेश की अब हर तरफ से चर्चा हो रही है। जहां एक तरफ के के पाठक सुर्खियों में बने हुए हैं, तो वहीं अब बेगूसराय की जिला शिक्षा पदाधिकारी की चर्चा जोरों पर है। दरअसल आपको बता दें कि जिला शिक्षा पदाधिकारी ने आदेश जारी कर कहा है कि कोई महिला शिक्षिका स्कूल में चमकीले कपड़े पहनकर नहीं जाएंगी। इसके साथ ही भड़कीले वस्त्र भी पहनकर नहीं जाएंगी। ऐसा करने पर उनका वेतन काट लिया जाएगा। वहीं इस नए आदेश पर जिला के शिक्षकों में आक्रोश दिखाई दे रहा है। कई शिक्षक ने कहा कि सरकार मूल्य समस्याओं पर ध्यान नहीं दे रही है, शिक्षकों को लेकर केवल आदेश जारी किए जा रहे हैं और मानसिक दबाव बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। आपको बता दें कि इसके साथ ही शिक्षा विभाग के कर्मियों को निर्देश दिया गया है कि जींस टी शर्ट पहनकर कार्यालय बिल्कुल नहीं आना है। कर्मियों को फॉर्मल ड्रेस पहनकर आने के लिए कहा गया है। इसका पालन नहीं करने पर पूरे तौर से वेतन में कटौती की जाएगी। वहीं इससे पहले आदेश दिया गया था, आपको बता दें कि क्लासरूम में अब कुर्सी नहीं होंगे। इस आदेश के अनुसार अब सरकारी विद्यालयों के क्लासरूम में कुर्सी नहीं लगेगी। शिक्षक क्लास में खड़े होकर ही पढ़ाएंगे। विभाग के इस तरह के निर्देश की इन दिनों हर तरफ चर्चा हो रही है और खास करके तो बिहार की शिक्षा व्यवस्था को लेकर के लगातार सवाल भी खड़े होते रहते हैं। ऐसे में इन फैसलों को लेकर के भी अब अलग-अलग चर्चाएं शुरू हो गई हैं। वहीं इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट में हमें जरूर बताएं।